Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं नितेश। गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। आ, अगर आपने इनकम टैक्स की असेसमेंट ईयर 2021-22 की आपने रिटर्न फाइल कर ली होगी तो अब उसकी प्रोसेसिंग अगर हो जाती है तो रिटर्न प्रोसेसिंग के टाइम पे आपको एक Intimation इशू किया जाता है अंडर सेक्शन 143(1)। सपोज करिए आपने रिटर्न जब फाइल कर दी होती है तो उस टाइम पे आपका चाहे रिफंड का स्टेटस हो या फिर आपका निल रिफंड और निल डिमांड का स्टेटस हो या फिर आपकी कोई डिमांड आ रखी हो, तीनों ही केस में आपको एक Intimation आता है अंडर सेक्शन 143(1) का। तो ये Intimation क्या होता है, इसको आपको किस तरीके से डील करना होता है, अगर आपको डिमांड का कोई Intimation आया है तो उसका आपको किस तरीके से रिस्पॉन्ड करना है, किस तरीके से रिप्लाई करना है। सो आज के इस वीडियो में मैं फाइनली इस सारे ही टॉपिक्स को कवर करने वाला हूँ और आपको बहुत ही आसान भाषा में और बहुत ही क्विकली बताऊंगा कि Intimation क्या चीज़ होती है और अगर आपको Intimation आता है तो क्या उसके बाद आप अपने रिटर्न में कोई चेंजेस कर सकते हैं। स्पेसिफिकली डिमांड के केस में अगर आपका कोई डिमांड आता है तो क्या आप Intimation का डिमांड आने के बाद आपका क्या स्टेप वगैरह रहने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि आपकी Intimation कितने टाइप की होती है। तो बेसिकली गाइज यहाँ पे आपकी जो Intimation होती है वो तीन तरीके की होती है। <clears throat> सबसे पहले तो आती है आपकी रिफंड की Intimation. असेसमेंट ईयर 2021-22 में अगर आपका कुछ भी रिफंड बनता है और आपकी रिटर्न प्रोसेस हो जाती है तो आपको एक 143(1) का Intimation इशू किया जाता है इस तरीके का, और ये ग्रीन कलर में होता है। और इसको आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपका रिफंड का अमाउंट यहाँ पे दिखाया जाएगा और आपकी बाकी डिटेल्स यहाँ पे दिखाई जाती हैं। साथ ही साथ यहाँ पे कंपैरिजन दिखाया गया होता है कि आपने रिटर्न में क्या फाइल करा था, और ये होता है 143(1) की प्रोसेसिंग के दौरान आपका यहाँ पे क्या-क्या फिगर्स उठाई गई हैं और आपका यहाँ पे आपने जितना क्लेम किया था और सीपीसी बैंगलोर से जितना आपका रिफंड अप्रूव हुआ है। तो ये सारी डिटेल्स यहाँ पे दिखाई गई होती हैं और नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपकी कंप्लीट कैलकुलेशन दिखाई गई होती है। तो अब यहाँ पे आप कंप्लीट कैलकुलेशंस को एक बार चेक कर सकते हैं और आप यहाँ पे देखेंगे तो हमारा जो रिफंड का अमाउंट है वो एज इट इज़ मैच हो गया है और उसके साथ ही साथ हमें इंटरेस्ट भी दिया गया है अंडर सेक्शन 244A। ऊपर यहाँ पे हिंदी में ये चीज़ प्रिंट होती है और नीचे सेम कैलकुलेशंस वगैरह आपको इंग्लिश में प्रिंट करने देखने को मिल जाएगी। तो ये होती है गाइज रिफंड की कैलकुलेशन। अब इसके बाद बात आती है सेकेंड टाइप ऑफ Intimation की, जो कि होती है no demand no refund intimation, यानी कि आपकी अगर नील की कोई आपने रिटर्न फाइल करी है जिसमें आपका ना ही कोई डिमांड बनता है और ना ही कोई रिफंड बनता है, तो उस केस में आपको ये ब्लू कलर का Intimation आता है। तो इसमें आप देखेंगे सेम चीज़ उसी तरीके से यहाँ पे भी आप स्क्रॉल करके देखेंगे तो आपकी कंप्लीट कैलकुलेशंस वगैरह बताई गई होती हैं। और इसके साथ ही साथ यहाँ पे नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो सेम कैलकुलेशन आपको इंग्लिश में देखने को मिलेगी और यहाँ पे अपना कंप्लीट स्टेटस वगैरह देख सकते हैं कि आपकी रिटर्न में क्या फाइल करा गया था और प्रोसेसिंग के दौरान में क्या चीज़ें एक्सेप्ट करी गई हैं। तो ये होता है नो डिमांड नो रिफंड का स्टेटस। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे क्रूशियल Intimation के बारे में, जो कि होती है डिमांड की Intimation. अब कई बार ऐसा होता है कि आपने जब रिटर्न फाइल करी होती है तो उसमें कुछ चीज़ें आपने क्लेम करी होती हैं, लेकिन सीपीसी बैंगलोर में जब प्रोसेसिंग होती है आपकी रिफंड की रिटर्न की, तो उस केस में आपकी जो रिटर्न में <clears throat> कुछ डिडक्शंस वगैरह होती हैं वो या तो डिसअलाउ कर दी जाती हैं या फिर यहाँ पे आपकी कुछ एग्जेम्पशंस वगैरह कुछ डिसअलाउ कर दिए जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आपका टीडीएस अगर आपने ज़्यादा क्लेम कर रखा होता है तो उस केस में आपका मिसमैच हो जाता है, तो जिसकी वजह से डिमांड आ जाती है। तो कई सारे इसके रीजंस होते हैं और ये जो होता है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि जैसे ही आपको डिमांड का Intimation वगैरह मिलता है तो आप इसके लिए इमीडिएटली एक्शन करें, क्योंकि आपका जो डिमांड का Intimation होता है ये Income Tax Act में ये साफ साफ बताया गया है कि जो डिमांड की Intimation अगर आपको इशू करी जाती है तो ये under section 156 notice of demand के तरीके से भी ट्रीट किया जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे जो Intimation है वो रेड कलर का है, रिफंड के केस में ग्रीन था, निल रिटर्न के केस में ये ब्लू था और डिमांड के केस में ये रेड कलर का है। तो इसमें भी आप नीचे स्क्रॉल करके अपनी डिटेल्स वगैरह देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे कहाँ पे मिसमैच हो रहा है। तो अगर आपका मिसमैच किसी गलत कारणों की वजह से है, यानी कि आपने सारी चीज़ें सही से क्लेम करी हैं, स्टिल वहाँ पे अगर आपका अगर आपका डिमांड आ गया है तो उस केस में आप उसके लिए रेक्टिफिकेशन रिक्वेस्ट डाल सकते हैं अंडर सेक्शन 154, या फिर अगर आपकी करंट ईयर की आपकी रिटर्न है तो उस केस में आप अपना रिटर्न जो है वो रिवाइज कर सकते हैं। सबसे पहले आपको इसको गो थ्रू करना है कम्प्लीटली कि आपकी रिटर्न में कहाँ मिसमैच हो रही है और डिमांड आने का मेन कारण क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी उनतालीस हज़ार दो सौ बीस रुपये का यहाँ पे डिमांड आ रखा हुआ है। अब यहाँ पे स्क्रॉल करके आप चेक करेंगे कि हमारा जो मिसमैच है उसका जो मेन रीज़न है वो है हमारा टीडीएस का अमाउंट। हमने यहाँ पे जो टीडीएस क्लेम कर रखा हुआ है one lakh forty six thousand two forty one है, जबकि सीपीसी प्रोसेसिंग की, सीपीसी बैंगलोर की प्रोसेसिंग के दौरान पे यहाँ पे सिर्फ sixty three thousand forty nine का टीडीएस एक्सेप्ट किया गया है। तो यहाँ पे जो टीडीएस का मिसमैच हो रहा है उसकी वजह से डिमांड आई हुई है और साथ ही साथ यहाँ पे इंटरेस्ट का अमाउंट वगैरह लगा दिया गया है। अब इसकी जो डिटेलिंग है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपने क्या रिटर्न में फाइल किया था और सीपीसी प्रोसेसिंग के दौरान में यहाँ पे क्या चीज़ें एक्सेप्ट करी गई हैं। तो आप एक एक फिगर मैच कराएंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो मेन मिसमैच का जो वजह है, जो मिसमैच का जो कारण है वो है हमारा प्रीपेड टैक्सेस। आप यहाँ पे देख सकते हैं टीडीएस के अमाउंट का यहाँ पे मिसमैच है और जिसकी वजह से यहाँ पे डिमांड आ रखी हुई है। तो इस केस में आपको क्या करना है, अगर आपका भी ऐसा कोई केस है तो आप सबसे पहले ये चेक करेंगे कि आपके फॉर्म 26 एएस में आपका कितना टीडीएस शो कर रखा हुआ है। तो यहाँ पे गाइस इन शॉर्ट हमें सबसे पहले चेक करना होता है कि मिसमैच का रीज़न क्या है, हमारा डिमांड क्यों आया हुआ है। जब हमारी रिटर्न में हमने ये पता कर लिया कि हमारा टीडीएस का मिसमैच है और हमारी रिटर्न में बाकी सारी इन्फॉर्मेशन सही है, तो इसके लिए आप रिस्पॉन्स दे सकते हैं। अगर आपकी आउटस्टैंडिंग डिमांड कोई आ रखी हुई है तो उसके लिए आप डायरेक्टली पोर्टल पे जाकर के रिस्पॉन्स टू आउटस्टैंडिंग डिमांड के सेक्शन में जाकर के अपना जो आउटस्टैंडिंग डिमांड आया है उसके अगेंस्ट में आप अपना रिस्पॉन्स दे सकते हैं। एक तरीका तो ये हो सकता है।
दूसरा तरीका ये है, अगर आपके किसी प्रीवियस ईयर की डिमांड वगैरह आई हुई है तो उस केस में आपके पास एक ऑप्शन होता है कि रेक्टिफिकेशन आप फाइल कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर की रिटर्न रिवाइज नहीं हो सकती, तो आप उस केस में रेक्टिफिकेशन अंडर सेक्शन 154 डाल सकते हैं। ये जो पर्टिकुलर <clears throat> आपका जो डिमांड आया हुआ है वो असेसमेंट ईयर 2020-21 का है, तो इस केस में हमारे पास ऑप्शन बचता है रेक्टिफिकेशन डालने का, तो हम यहाँ पे इस डिमांड के अगेंस्ट में रेक्टिफिकेशन अंडर सेक्शन 154 डाल सकते हैं। <clears throat> और तीसरा तरीका तो ये है कि अगर आपकी जो डिमांड आई हुई है उसका रीज़न जो है वो कोई जेन्युइन मिस्टेक है, आपकी रिटर्न में कोई बेसिकली कोई चीज़ आपसे मिस हो गई थी, जेन्युइनली आपसे कोई चीज़ छूट गई है या फिर कोई गलती हो गई है, तो उस केस में आप अपने रिटर्न को रिवाइज कर सकते हैं। तो ये आपके पास तीन तरीके होते हैं अपने डिमांड से निपटने के लिए। तो आप इनको किस तरीके से पोर्टल पे कर सकते हैं, अब मैं आपको ये दिखाता हूँ। इनकम टैक्स पोर्टल पे गाइज आकर के सबसे पहले आपको कर लेना है लॉगिन, और लॉगिन करने के बाद अगर आपको आपका करंट ईयर का डिमांड कोई आ रखा है तो उसके लिए आपको रिस्पॉन्स करना होता है आउटस्टैंडिंग डिमांड के लिए। तो उसके लिए आपको जाना होता है पेंडिंग एक्शन के टैब में, और यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन दिखेगा रिस्पॉन्स टू आउटस्टैंडिंग डिमांड। अगर आपका करंट ईयर का कोई डिमांड है तो आप इस सेक्शन में जाकर के इसके अगेंस्ट में आप रिप्लाई दे सकते हैं। हमारे केस में यहाँ पे करंट ईयर का हमारा कोई डिमांड नहीं है, तो उस केस में हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना। अगर आपका यहाँ पे कोई प्रीसीडिंग ईयर का यानी कि पिछले सालों का कुछ अगर डिमांड आ रखा हो तो उस केस में आप रेक्टिफिकेशन अंडर सेक्शन 154 डाल सकते हैं। रेक्टिफिकेशन फाइल करने के लिए आपको सर्विसेज के टैब में जाना है और यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखेगा रेक्टिफिकेशन, इस पे करना है आपको क्लिक। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमने इस डिमांड के अगेंस्ट में ऑलरेडी यहाँ पे रेक्टिफिकेशन डाल रखी हुई है। तो अगर आपको कोई यहाँ पे न्यू रेक्टिफिकेशन डालनी होती है तो आप सबसे पहले न्यू रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको अपना असेसमेंट ईयर चूज करना होता है कि किस असेसमेंट ईयर के लिए आपका ये रेक्टिफिकेशन आपको फाइल करना चाहते हैं। तो हमारे केस में यहाँ पे बीस इक्कीस की जो डिमांड आई हुई थी असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस की, तो उसके लिए हमारा रेक्टिफिकेशन हमें फाइल करना है। तो हम यहाँ पे असेसमेंट ईयर चूज करेंगे, इसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब हमारे केस में यहाँ पे हमने ऑलरेडी एक एप्लीकेशन सबमिट कर रखा हुआ है, इसलिए यहाँ पे ये दिखा रहा है कि आप एक से ज़्यादा रेक्टिफिकेशन आप फाइल नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर गाइज आपने पहले से कोई रिक्वेस्ट वगैरह नहीं डाल रखी हो तो यहाँ पे आपको आपको अदर ऑप्शन देखना शुरू हो जाते हैं कि आप रेक्टिफिकेशन में क्या करना चाहते हैं, आप रिक्वेस्ट को अपनी रिटर्न को रीप्रोसेस करना चाहते हैं या फिर आप री अपलोड करना चाहते हैं अपने रिटर्न को। इस तरीके का करके आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो आप अकॉर्डिंगली उसको चूज कर सकते थे। तो इस तरीके से गाइज आप अपनी रेक्टिफिकेशन फाइल कर सकते हैं। अगर आपकी किसी पिछले सालों की डिमांड है, करंट ईयर की डिमांड है, तो आपको आपको पेंडिंग एक्शन में जाकर के रिस्पॉन्स टू आउटस्टैंडिंग डिमांड में अपना रिस्पॉन्स देना है। और अगर आपसे कोई जेन्युइन मिस्टेक हो गई है आपकी रिटर्न फाइल करते टाइम, तो उसके लिए आपको सिंपली कुछ नहीं करना, आपको डैशबोर्ड पे चले आना है और यहाँ पे आपको फाइल रिवाइज्ड रिटर्न का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली इस पे आप क्लिक कर देंगे और आप अपनी नई रिटर्न फाइल कर सकते हैं, यानी कि सेम असेसमेंट ईयर की कंप्लीट नई रिटर्न फाइल कर सकते हैं। और जैसे ही आपकी न्यू रिटर्न फाइल हो जाती है तो उसके बाद आपका जो प्रीवियस ओरिजिनल रिटर्न होता है वो उसको रिप्लेस कर देता है और न्यू रिटर्न यानी कि रिवाइज रिटर्न जो होती है वो आपकी एक्सेप्ट कर ली जाती है।
सो ऑल राइट गाइस, तो ये थी complete video regarding your income tax intimation under section 143(1)। I really really hope guys कि ये वीडियो आपको यूजफुल लगी होगी और साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इसके साथ ही साथ अगर आपको भी कोई इनकम टैक्स का डिमांड वगैरह आया हुआ है या फिर आपका रिफंड अभी तक इशू नहीं हो सका है या फिर आपको और भी कोई इशू है तो आप डेफिनेटली हमें कांटेक्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ आप कमेंट करके हमसे ज़रूर बात कर सकते हैं। मैं जितनी भी मैक्सिमम कमेंट्स हो सकता है उनके रिप्लाईज करने की हमेशा कोशिश करता हूं और साथ ही साथ गाइज इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही यूजफुल और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको फ्यूचर में मिलते रहें। चलिए गाइज मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.